बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म aloo baingan ki sabji। जी हाँ, बहुत ही डिलीशियस बनी है, चटपटी मज़ेदार। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने लिए हैं आधा किलो बैंगन, आधा किलो ही आलू, वन वन टेबल स्पून कुटी मिर्च, ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून हल्दी, पिसी हुई मिर्च, एक पाव दही, दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, मीडियम साइज़ की प्याज, तीन टमाटर और आ, हरी मिर्ची अपने टेस्ट के मुताबिक ले लीजिएगा और लेमन डालेंगे इसमें, ठीक है, इसको खट्टा करने के लिए। तो टमाटर और प्याज को अच्छे तरीके से हम काट लेते हैं और हमें इसमें ज़रूरत है दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल की, ठीक है। कुकिंग ऑयल डाल के कढ़ाई हम चढ़ा देंगे चूल्हे पर और प्याज को कर लेंगे फ्राई, ठीक है। प्याज को हमने बिल्कुल ब्राउन वाला फ्राई नहीं करना, बस पिंक पिंक सा फ्राई करना है और फिर डाल देना है इसके अंदर टमाटर, लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे अच्छे से कर लेना है मिक्स और डाल देनी है इसमें हरी मिर्चें और तमाम मसाले और अच्छे से इसे मिक्स करना है और इसे दे देना है टेन मिनट के लिए रेस्ट पे। <laughs> और इस दौरान आप काट लें अपने आलू। आलू छील लेते हैं। दस मिनट में हमारे टमाटर भी गल जाएंगे और हमारे आलू भी छिल जाएंगे। सब्ज़ी वगैरह जो आप छीलें तो ना पानी में आप कर लिया करें ताकि ना इसमें आयरन होता है तो ब्लैक ना हो। दस मिनट हो चुके हैं तो हमारे आलू वो जो मसाला है वो अच्छे से पक चुका है और टमाटर जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसमें डाल देते हैं दही और मिक्स कर देते हैं इसको अच्छे तरीके से। फिर इसे दस मिनट के लिए हम रख देते हैं। इस दौरान आप काट लें बैंगन, ठीक है। और क्योंकि मैं बैंगन इसलिए इसमें काट रही हूँ ताकि ये जल्दी से ब्लैक हो जाते हैं ना, तो आप इस, जब सालन या कुछ भी इसका बनाएं तो इसी तरह आप काट लिया करें ताकि ये ब्लैक ना हो। दस मिनट हो गए हैं और बहुत शानदार सा मसाला हमारा रेडी हो चुका है और डाल देने हैं इसमें आलू और बैंगन और कर देना है इसको अच्छे से मिक्स और थ्री फोर टेबल स्पून इसमें डाल देना है आपने पानी और फिर इसे रख देना है ट्वेंटी मिनट्स के लिए। ट्वेंटी मिनट्स बाद आपकी तैयार है शानदार से आलू baingan का sabji। और डाल दें इसके अंदर हरा धनिया और नींबू डाल दें, हरी मिर्चें भी डाल सकते हैं। ये देखिए हमारे आलू गल चुके हैं और डिश आउट करें गर्मा गर्म और चपाती के साथ खाएं, सर्व करें, दूसरों को भी खिलाएं और ख़ुद भी मज़े से खाएं। कितनी इजी रेसिपी है, इतनी चटपटी रेसिपी है, ज़रूर बनाइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।